So welcome to Taaza crypto guys. चलिए देखते हैं मार्केट में क्या चल रहा है। कुछ बड़ी बड़ी चीज़ें निकल कर आई हैं जिसमें काफ़ी इन्वेस्टर इंटरेस्ट यहाँ पे बन गया है। कॉइनबेस के सीईओ की तरफ से स्टेटमेंट से लेके Chiliz की तरफ से बड़ा नया अनाउंसमेंट निकल कर आया है। तो let's have a look at market में क्या चल रहा है। चलते हैं अपन रॉबिनहुड की तरफ। एंड रॉबिनहुड ऐप आपको पता ही होगा, यहाँ पे रॉबिनहुड के बोर्ड में कि सैम बैंकमैन फ्रीड का 578 मिलियन डॉलर स्टेक यहाँ पे बन रहा था, जो रॉबिनहुड के बोर्ड ने यहाँ पे बोल दिया है हाँ अब हम इसको बाय कर लेंगे। तो सैम बैंकमैन फ्रीड का जो वो जो भी ये स्टेक है पूरा का पूरा ये यहाँ पे निकाल लिया जाएगा। We just announced our financial results, उन्होंने यहाँ पे पूरा Twitter वगैरह भी यहाँ पे साथ में शेयर किया है। एंड अगर हम पुरानी न्यूज़ देखें तो जनवरी नाइन्थ को यहाँ पे यूएस का जो डीओजे है, डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस, उन्होंने 55 मिलियन शेयर्स यहाँ पे जो है 7% ऑफ रॉबिनहुड जो उन्होंने यहाँ पे सीज किया था मैंने, तो वो यहाँ पे अब नॉट मिल गया है कि Robinhood will end up buying that back. Now अगर हम रॉबिनहुड के क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करें, वन बिलियन डॉलर्स का नेट लॉस बट यहाँ पे इनको पूरे के पूरे साल में देखने को मिला है। ऑल इन ऑल यहाँ पे हम लोगों को नेगेटिविटी ही या नेगेटिव रिजल्ट्स ही यहाँ पे देखने को मिले हैं when it comes to Robinhood. But this is going to be a big move, so they will end up getting back their stake. हम बात करते हैं कॉइनबेस सीईओ ब्रायन आर्मस्ट्रॉन्ग की तरफ से जो स्टेटमेंट निकल कर आया है। एंड बाय द वे ये स्टेटमेंट का अपडेट मैंने टेलीग्राम पे आपके साथ शेयर कर दिया था। तो मैंने कुछ चीज़ों के बारे में सोचा एंड एक डिसीजन मैंने यहाँ पे लिया है। टेलीग्राम पे मैं सिर्फ मेरे खुद के वीडियोस आ गए, ये आ गया, वो आ गया, वो सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा आपके साथ शेयर करता हूँ। सिर्फ वो नहीं आएगा, आपको अब एक्चुअल वैल्यू मिलेगी तगड़ी वाली। तो जैसे आज ब्रिजेस कैसे हैक होते हैं, एक बहुत मस्त बंदा है, बहुत अच्छा सिक्योरिटी के बारे में लिखता है, तो उसका एक मैंने यहाँ पे with my thoughts, with a couple of my thoughts मैंने वो चीज़ शेयर की यहाँ पे आपके साथ। ऐसा मैं रेगुलरली आपके साथ इन डेप्थ इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगा टेलीग्राम पे जो आपको कहीं और नहीं मिलेगी, including charts from places like Nansen and all of that, तो ताकि आपको इस टेलीग्राम पे मैक्स वैल्यू मिले एंड फ्री मिले, and that's the goal. So कृपया वो भी आप जो है चेकआउट कर सकते हैं। सो टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, ज्वाइन द टेलीग्राम चैनल। बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें आने वाली हैं and this is going to be packed with value. And मैं लिखित में देने को तैयार हूँ कि इंडिया में इससे बेटर वैल्यू आपको क्रिप्टो की दुनिया में नहीं देने वाला कोई और। ये मैं मेरा एम रहेगा यहाँ पे, मुझे शायद थोड़ा सा टाइम लग जाए वहाँ तक पहुँचने में, बट ये मेरा एम यहाँ पे रहेगा। तो जी हाँ, बात कर रहे थे यहाँ पे ब्रायन आर्मस्ट्रॉन्ग की तरफ से जो स्टेटमेंट आया है अराउंड स्टेकिंग की, उन्होंने बोला कि यार ऐसे रूमर्स हैं कि एसईसी शायद स्टेकिंग को यहाँ पे बैन करने का सोच रहा है एंड ये कि यूएस के रिटेल कस्टमर्स के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होगा एंड यूएस के लिए ये एक तरह से टेक्नोलॉजिकली बैकवर्ड जाने लायक होगा। बिकॉज अगर हम स्टेकिंग की बात करें गाइस, तो staking is not just gaining interest. यहाँ पे उन्होंने एक चीज़ बताई, फॉर एग्जांपल इथीरियम की अगर हम बात करें तो वो तो यार इथीरियम के कॉन्ट्रैक्ट के अंदर ही है। स्टेकिंग एक्चुअली काफी इंटेग्रल पार्ट है, बहुत सारे लोग स्टेकिंग को गलत तरीके से यूज करते हैं बहुत सारे projects, so that's fine. All in all crypto industry का इन क्रिप्टो में जिस तरह से टोकनॉमिक्स काम करते हैं उसका काफी ज्यादा इंटेग्रल पार्ट है। एंड अगर यूएस इस तरह का कोई भी रूल लाता है, I agree and I think everybody in the crypto industry agrees with जो ब्रायन आर्मस्ट्रॉन्ग का कहना है कि ये काफ़ी नेगेटिव चीज़ है यूएस के लिए भी और पूरी दुनिया के लिए भी। तो यहाँ पे बट उन्होंने एक चीज़ और यहाँ पे मेंशन की इन्होंने एडम ने। पे अगर हम बात करें एसईसी जो है उनका कहना है कि सेंट्रलाइज्ड पार्टीज जो स्टेकिंग ऑफर कर रही हैं उनके अगेंस्ट जाना चाहेगी एसईसी, ना कि प्रूफ ऑफ स्टेक के अगेंस्ट। अगर हम एसईसी की बात करें तो प्रूफ ऑफ स्टेक के अगेंस्ट लड़ाई करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगा उनके लिए, जैसा ये कह रहे हैं। अगर वो कॉइनबेस या ऐसे एक्सचेंजेस के अगेंस्ट लड़ाई करना चाहें वो उनके लिए थोड़ा सा यहाँ पे कंपैरेटिवली ईजी होगा। So that is an interesting interesting update and देखते हैं ये कैसे पैन आउट होता है। एंड काफ़ी ज़्यादा इस पूरे के पूरे नैरेटिव को और इस जो भी इन्होंने यहाँ पे ट्वीट किया रूमर को, पूरी की पूरी क्रिप्टो इंडस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा जो है व्यूज़ मिल रहे हैं दोनों तरफ से। बट मेनली यही है कि ये ऐसे थोड़ी होता है कि स्टेकिंग बंद कर लोगे, ये गलत है पूरा का पूरा सिचुएशन। चलते हैं अपन तीसरी मेन इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग चीज़ की तरफ। यहाँ पे ऐसी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करता आ रहा हूँ कि यार एफ टी एक्स की जो बैंक्रप्सी है, एफ टी एक्स के चक्कर में और फंसेगा के चक्कर में और फंसेगा के चक्कर में और फंसेगा। ये एक चेन जो है, ये एक बहुत ख़राब चेन है जो चलती जा रही है, चलती जा रही है। तो यहाँ पे अब क्रिप्टो एटीएम ऑपरेटर जो है जिसका नाम है कैश क्लाउड, वो यहाँ पे जेनेसिस को 116 मिलियन डॉलर्स ओ करता है एंड 116 मिलियन डॉलर्स ओ करता है, बट है नहीं, तो यहाँ पे files for bankruptcy. So coin cloud ने यहाँ पे जो है इन्होंने यहाँ पे चैप्टर 11 बैंक्रप्सी के लिए फाइल किया है। एंड ये लिस्ट जो है क्रिप्टो कंपनीज जो कोलैप्स हो गई इस बेयर मार्केट में, वो लिस्ट तो बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। बट ये क्रिप्टो ऑपरेटर की इनकी हम बात करें तो इनके पास 50 मिलियन से 100 मिलियन के बीच में एसेट्स थे और 100 मिलियन से 500 मिलियन की लायबिलिटीज थी। पहली बात तो इतनी घटिया तरीके से कंपनीज चला क्यों रहे हैं ये किसी को समझ में नहीं आ रहा है कि why are all of these companies running at such a stupid leverage. ये इतना गलत तरीके से बहुत सारी कंपनीज चल रही हैं और ये अभी बाहर आ रहा है। सोचिए बुल मार्केट ही कंटिन्यू होता तो ये चीज़ें बाहर भी नहीं आती और पता भी नहीं चलता किसका पैसा बचा है उसमें, किसका पैसा नहीं बचा है। So this is this is going to be काफ़ी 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 ज़्यादा इंटरेस्टिंग टू सी कि और ये जो पूरी की पूरी चेन है जो बैंक्रप्सीज की है, जो लोगों को लग रहा था शांत हो गई है, ये और किस किस को आउट ऑफ बिजनेस करती है। That moving on to guys Chiliz. तो चिलीज की अगर हम इन जनरल बात करें तो देखिए community tokens, gaming tokens, metaverse, इसमें काफ़ी अच्छा जो है बाउंस आ रहा है। मेटावर्स सेक्टर की भी बात करेंगे आज के वीडियो में, बट चिलीज की बात करें तो चिलीज ने जो है एक नेटिव Blockchain यहाँ पे निकालने का अनाउंसमेंट यहाँ पे कर दिया है। उनके सीईओ का कहना है कि हम जस्ट एक टोकन नहीं रहेंगे। तो दैट इज प्रिटी इंटरेस्टिंग. पाँच साल यहाँ पे हो चुके हैं चिलीज को। तो चिलीज चेन 2.0 यहाँ पे मार्च लास्ट ईयर में आई थी, उसके ऊपर आगे अभी का काम जो है अनाउंस हो गया है। So genesis block of our EVM compatible, यानी कि इथीरियम वर्चुअल मशीन कंपैटिबल, यानी कि आपके जो इथीरियम के ऊपर के जो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो यहाँ पे डिप्लॉयबल होंगे। लेयर वन Blockchain जो है उसका पहला जेनेसिस ब्लॉक यहाँ पे वैलिडेट हो चुका है इनकी पांचवी एनिवर्सरी पे, which is a huge news coming from Chiliz. Chiliz में फैन टोकन्स का जो कॉन्सेप्ट है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, एंड ये कोई छोटी कंपनी नहीं है, बहुत बड़ी कंपनी है, एंड अच्छे से चलाते हैं चीज़ें। तो this is an interesting news to see. अभी अगर आप चाहते हैं कि चिलीज के ऊपर थोड़ा सा ऑन चेन एनालिसिस भी अब किया जाए विद टाइम एंड देखा जाए कि टोकन्स में कौन होल्ड कर रहा है, क्या नहीं, क्या कैसा वैसा, तो आप मुझे नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं। Will take Chiliz in the coming videos as well आपके लिए। With that guys, metaverse crypto sector की अगर हम बात करें तो मेटावर्स यहाँ पे 2023 में काफ़ी अच्छा बाउंस अभी के लिए ले चुका है।
And gaming sector, metaverse sector I think is getting a lot of people in. I do feel कि आने वाले टाइम में भी जो है गेमिंग का सेक्टर है वो काफ़ी अच्छी बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे ओपन करता है क्रिप्टो में मास जो है लोगों को आने के लिए, क्योंकि आप और सेक्टर्स देखें तो उसमें यूज़र्स के लिए बहुत रिस्क रहता है, बहुत सारा पैसा इन्वॉल्व होता है, बट गेमिंग का एक फ़ायदा यहाँ पे लोग खेल के जो है पैसा बना सकते हैं। एंड अभी के लिए प्रॉब्लम ये था कि सारी जो गेम्स थी वो अर्निंग पे फोकस कर रही थी, ना कि एक्चुअल गेमिंग एक्सपीरियंस पे। और लोग जब पैसा बनाना कम हो जाएगा उनका तो वो गेम नहीं खेलेंगे। तो ऐसी बहुत गेम्स हैं जो आपके लिए पैसा नहीं बनाती, बट पूरी दुनिया उसको पागलों की तरह खेलती है उन गेम्स को। तो क्यों खेलती है? Because वो गेम्स का एक्सपीरियंस अच्छा है। तो जैसे जैसे Blockchain के ऊपर की गेम्स का एक्सपीरियंस अच्छा होने लगेगा, हम लोगों को काफ़ी अच्छा मूवमेंट यहाँ पे देखने को मिलेगा। सो अगर यहाँ पे आप मेटावर्स वर्सेस क्रिप्टो का चार्ट जैसे कि देखें तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रिलेटिवली यहाँ पे देखने को मिल रहा है कंपेयर टू बाकी का जो क्रिप्टो है। एंड अगर हम यहाँ पे सिर्फ 2023 की बात करें तो, तो यहाँ पे अगर देखें तो माना ने काफ़ी अच्छा पैक यहाँ पे लीड किया है। 30 दिन में 90% है, 150% अप है इस साल में। एंड अगर इसके हम पैरेलल में बाकी के बिटकॉइन या इथीरियम की बात करें तो हम लोग 40% से लेके लाइक 30-40% की रेंज में उनकी तरफ से पंप देखने को मिला है। इंजन, अगेन इंजन के बारे में मैंने बहुत बार बात की है। इंजन अभी यहाँ पे अपने नवंबर के जो पीक से 90% ड्रॉप था उसके बाद से अब वापस डबल हो चुका है उस ड्रॉप के वैल्यू से भी। सैंडबॉक्स आपको पता ही है अभी तो कुछ दिनों में अनलॉक आ रहा है। कुछ लोगों का कहना है कि डाउन जाएगा, कुछ लोगों का कहना है अप जाएगा। यूजुअली अगर पूरी मार्केट बोल रही है डाउन जाएगा तो वेल्स कोशिश यहाँ पे करते हैं कि कहीं ना कहीं लिक्विडेट करा के हम उल्टा कर दें। यहाँ पे विवान भाई का कहना था कि शायद ये लोग अपने अनलॉक को डिले भी कर सकते हैं, तो वो देखते हैं कि डिले होगा या फिर यहाँ पे हम लोगों को उल्टा देखने को मिलेगा, जैसा मार्केट में पूरा का पूरा डिस्कशन हो रहा है। हिस्टोरिकली डाउन जाता था, बट पिछले कुछ अनलॉक्स में आपने नोटिस किया होगा कि टोकन जो है वो उल्टा अप जा रहे हैं, तो मार्केट में बहुत खिलवाड़ किया जा रहा है। So we'll have to see how things pan out on that front. Axie again and Yuga Labs की भी हम बात करें तो यहाँ पे उनकी तरफ से काफ़ी बड़ा पंप हमको देखने को मिल गया है। सो युगा लैब्स एक्चुअली काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें कर रहा है मार्केट में, and as they get announced I will share them video में आपके साथ। तो उसके लिए आप चैनल पर सब्सक्राइब कर दें, लाइक वगैरह करते रहें, सो that YouTube भी आपको वीडियोस दिखाता रहे। सिर्फ सब्सक्राइब कर देंगे और वीडियो आएगा ऐसा नहीं है। बहुत सारे लोग मैंने नोटिस किया बोलते भाई आप डेली वीडियो नहीं बनाते, but the point is daily कम से कम एक वीडियो तो आता ही है। सो यूट्यूब आपको वीडियो दिखाता नहीं है, ऐसा भी है, तो इस चीज़ का भी थोड़ा सा ध्यान रखें। बट ये है आज का न्यूज़ कवरेज या ताज़ा ताज़ा कवरेज। आप जरूर नीचे कमेंट्स में छोड़ें कि आप इस चैनल पर और क्या देखना चाहते हैं, आपको कैसा लगा ये video. And I will see you guys next time. Till then as always bye and take care.